Second shift में हिंदी का ये पेपर हुआ है 26 जून 2023 को। इसकी पूरे आंसर की हम लोग देखेंगे। सटीक आंसर यहाँ पर मिल चुके हैं, किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट अभी तक तो है नहीं। तो आइए चलिए इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द युग्म चरम और चर्म का उचित उचित अर्थ क्या है? तो चर्म का अर्थ होता है चमड़ा, ठीक है, और चरम का अर्थ होता है अंतिम सीमा। इस तरीके से हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर ए। श्यामलाल जो गांधी गली में रहते हैं या रहता है मेरा मित्र, तो इसमें हो जाएगा आपका मिश्र वाक्य, क्योंकि यहाँ पर जो से जुड़ा हुआ है, जो में होता है मिश्र वाक्य। घी के दिए जलाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? खुशियां मनाना। आसमान पर चढ़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? अत्यधिक प्रशंसा करना। एक अनार सौ बीमार, एक वस्तु के अनेक ग्राहक। इसके बाद ये कौन सा अर्थभेद वाला सही नहीं है यहाँ पे पूछा है, तो बलि और ये बलि, तो बलि का किसी भी तरीके से अर्थ गाय नहीं होता है, तो इस वजह से ये सही सुमेलित नहीं है। बाकी अगर आपको डाउट है तो आप अन्य सही कर सकते हैं, मतलब मिला सकते हैं, जैसे कुल का अर्थ वंश होता है, ठीक है, कूल का अर्थ किनारा होता है, अनल का अर्थ होता है अग्नि और अनिल का अर्थ होता है पवन, नागर का अर्थ होता है नगर में, नगर में रहने वाला, और नगर का अर्थ होता है शहर। तो इस तरीके से भी ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट है, जो कि सही सुमेलित नहीं है। मजदूर मेहनत करता है किंतु उसके लाभ कुछ नहीं आता, तो किंतु लेकिन ये सब जो आता है ये आता है संयुक्त वाक्य में, ऑप्शन नंबर ए। अनुच्छेद को पढ़िए, इसमें आठ से बारह नंबर मैंने ऑलरेडी मार्क कर दिया है कि कहाँ कहाँ से आपको मिल जाएंगे आपके आंसर। तो इसमें विद्यार्थी को सफलता प्राप्त करने के लिए आवश्यक क्या है? समय की कीमत समझना, ऑप्शन नंबर बी। पैराग्राफ के हिसाब से कुछ लोग समय की, की कमी के बहाने अपने क्या छुपाते हैं? अपनी अकर्मण्यता और आलस को छुपाते हैं, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। एंड इसके बाद अकर्मण्यता शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय कौन है? तो अकर्मण्यता में उपसर्ग आ है और प्रत्यय ता है, ठीक है, ये आपका उपसर्ग हो गया और ये आपका प्रत्यय हो गया, ठीक। इसके बाद संयुक्ताक्षर में क्या क्या आते हैं? संयुक्ताक्षर में हर जगह आपको लिखा मिलता है कि क्षा आता है, त्रा आता है और ज्ञा आता है और क्षरा आता है। तो इस तरीके से ये आपके संयुक्ताक्षर हो गए। विकारी शब्द चार होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण, और इस तरीके से आपके हो गए यहाँ पे चार। इसके बाद दुनिया के सफलतम व्यक्तियों में की सफलता का रहस्य क्या है? समय का सदुपयोग। पैराग्राफ के हिसाब से कार्य की स्थिति में लाभ फलप्रद नहीं होता है, तो इसमें लिखा है समय बीत जाने पर कार्य लाभप्रद नहीं होता है। लास्ट लाइन में लिखा हुआ है समय बीत जाने के बाद कार्य फलप्रद नहीं होता है, तो वही उसमें पूछा गया है। इसके बाद है कि अब कैसे छूटे राम राम रटिलागी, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जा की अंग अंग बास समानी, ये रैदास का है और ये सीबीएसई की बुक्स में होता है। कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? तो ये चा वर्ग के व्यंजन है, जबकि यहाँ पे मूर्धन में दिए हुए हैं, तो यहाँ पे गलत है, ये आपका टा वर्ग में आता है। औपचारिक पत्र में समाप्ति के पूर्व हस्ताक्षर और नाम के ऊपर कौन सा कथन उपयुक्त होगा? तो ये भवदीय होता है औपचारिक में, हमने बार बार बताया आपको।
फिर इसमें एक और पंक्ति इसमें पूछ लिया है, हेरी मैं तो प्रेम दीवानी मेरी दर्द न जाने कोई, दर्द की मारी बन बन डोलों वैद मिले नहीं कोई। तो इसमें आप आसानी से समझ गए होंगे कि ये मीरा का है, ऑप्शन नंबर ए। भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण या फिर अक्षर होती है, ऑप्शन नंबर डी। किसी द्वारा कहे गए कथन को मूल रूप से लिखने के लिए कौन सा विराम चिन्ह प्रयुक्त होगा? तो उद्धरण चिन्ह हम लोग लगाते नहीं हैं, इस तरीके से लिखते हैं, किसी कथन लगाते हैं फिर उसको इस तरीके से खत्म करते हैं, तो ये बीच में उसका कथन लिखा जाता है, तो इसको उद्धरण चिन्ह बोलते हैं या अवतरण चिन्ह बोलते हैं। इसमें उद्धरण दिया, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अब ये जो है इसका आयोग ही बताएगा सही उत्तर क्या है, क्योंकि इसमें कई सारे डिस्प्यूट हो सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर हम देखें तो दल के अनेक अर्थी होते हैं, तो दल का मतलब होता है पत्तों का समूह भी, और दल का मतलब होता, अर्थ होता है समूह, सेना भी, संगठन भी, पार्टी भी। तो इसका है अनी का होते हैं दो अर्थ। रिपु का ऐसा कोई अनेकार्थी नहीं होता है। ऐसे ही कर के तो कई अनेकार्थी होते हैं, टैक्स होता है, हाथ होता है, सूंड होता है, ठीक है। लेकिन श्रद्धा का अर्थ जैसे वैसे तो श्रद्धा का अर्थ श्रद्धा भी होता है, अच्छा भाव। श्रद्धा का अर्थ एक होता है पुराणों के हिसाब से ऋषि वैवत्स की पत्नी कामायनी। खग का अर्थ होता है उड़ने वाला कोई भी व्यक्ति या पक्षी। तो इसमें भी कंफ्यूजन है। दल, गुरु, पतंग, इन सभी के तो कंफर्म अनेकार्थी होते हैं। अनंत का मतलब एक आकाश होता है, अनंत विष्णु का पर्यायवाची भी है। कल का मतलब आने वाला कल, कल का मतलब मशीन, ठीक है। कर का मतलब आपको पता ही है, हाथ और टैक्स, ये सब हो सकते हैं, सूंड वगैरह। तो मेरे हिसाब से थ्री और फोर ही यहाँ पर मोस्ट अप्रोप्रिएट है। बाकी यहाँ पर कमीशन ही बताएगा कल। हंसपद या काकपद के लिए जो अविराम चिन्ह है वो कौन सा इस तरीके से लेते हैं, ठीक है। कुछ मिस हो गया उसको लिखने के लिए, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। अगर किसी को नहीं दिख रहा तो इस तरीके से बना हुआ है। महाओजस्वी सभी बुक्स में दिया रहता है ये संधि रूप, इसमें जो है वृद्धि संधि होती है, तो महाओजस्वी इसको लिखते हैं इस तरीके से। इधर वाला देखेंगे, अधोलिखित में से अभिज्ञ का विलोम क्या हो जाएगा, अनभिज्ञ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। इसमें भिज्ञ नहीं लिखेंगे, इसमें अनभिज्ञ सही उत्तर है। मोहिनी ने चिड़ियाघर में पक्षी देखे, तो पक्षी को देखा ना मोहिनी ने, तो इसमें हो जाएगा कर्मकारक, यानी कि मोहिनी ने पक्षी को देखा तो इसमें हो जाएगा कर्मकारक, क्योंकि यहाँ पर पक्षी के हिसाब से कारक बताना है, तो पक्षी को देखा, पक्षी को देखा मोहिनी ने, हो जाएगा कर्ता ने कर्म को। करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है, ऑप्शन नंबर ए। पंडित जी हवन कराकर कथा कह रहे हैं, तो इसमें पूर्वकालिक क्रिया है। इसके बाद किलकत कान घुटुरवनी आवत, तो इसमें किसी बच्चे की बात हो रही तो आप समझ गए होंगे वात्सल्य रस है इसमें, ऑप्शन नंबर डी। घुटने से जो चल रहा है ऑब्वियसली बच्चा होगा और उसमें वात्सल्य रस दिखना चाहिए। सकर्मक क्रिया का प्रयोग किसमें हुआ है, चोर को पकड़ता है, तो इसमें कर्म है चोर। मेरा घर स्कूल से बहुत दूर है, तो इसमें स्कूल का घर से अलग होने का भाव आ रहा है, तो इसमें हो जाएगा अपदान कारक से। उसके बाद शेष महेश गणेश दिनेश सुर सहु जा ही निरंतर गावे, तो इसमें सा इधर सा इधर सा इधर सा, तो इसमें हो जाएगा अनुप्रास अलंकार, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा समास सही है, तो शरणागत में हो जाएगा शरण में आया हुआ, तो इसमें हो जाएगा तत्पुरुष समास।
इसके बाद अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? तो अधि यहाँ पे उपसर्ग हो जाएगा सही। संभव है कि कल हम सिनेमा देखने जाएँगे तो इसमें संभाव्य भविष्य काल होगा। और कौन सा यह सही युग में नहीं है आपका विलोम युग में तो आसक्ति का हो जाता है अनासक्ति। अनासक्ति होता है, आपकी यहाँ पर दिया हुआ है नास्तिक, ये गलत है। नास्तिक का होता है आस्तिक, आसक्ति नहीं। तो ऐसे ही कई बार आयोग आपको कंफ्यूज करने के लिए इस तरीके के ऑप्शन पुट करता है। इसका हो जाएगा आस्तिक। जिसका उपचार या हल ना हो सके वो रोग होता है असाध्य रोग। दयालु शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो इसमें आलू है, आलू है यहाँ पे, बड़ा ऊ की मात्रा नहीं होगी। इसमें फिर कौन सी वर्तनी शुद्ध है? तो ये उत्कर्ष शुद्ध लिखा हुआ है, बाकी कौन कौन से अशुद्ध लिखे हैं वो भी मैं बता देता हूँ। इस तरीके से जो रॉन्ग लिखे हुए हैं उनको राइट लिखा जाएगा। इसके बाद आ जाते हैं हम लोग किस विकल्प में सभी परस्पर पर्यायवाची नहीं है? तो वाजी और सैंधव ये तो घोड़े के पर्यायवाची है, लेकिन नेत्र का मतलब होता है आंख। इसमें फिर पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव कौन सा है? ठीक है, तो तद्भव यहाँ पर तीर्थ है, इसका तत्सम होता है तीर्थ, इसका तत्सम क्या होता है? तीर्थ। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन से विकल्प में सभी शब्द पुल्लिंग है? कौवा पुल्लिंग है, खरगोश भी पुल्लिंग है और मंडल भी पुल्लिंग है। यहाँ पे स्त्रीलिंग मोती है तो ये नहीं है सभी पुल्लिंग में। यहाँ पे नथ भी स्त्रीलिंग है और यहाँ पे पायल या पाजेब भी स्त्रीलिंग है। इसके बाद आ जाते हैं हम लोग, सामने शेर को दहाड़ता देखकर मेरे प्राण सूख गए। तो प्राण सूखने का अर्थ होता है बहुत डर जाना। इसमें डी वाला जो है इनकरेक्ट है। यह कितना सुंदर चित्र है, इस तरीके से लिखते हैं। वेब सीरीज के डायलॉग से इसको कंपेयर मत करिएगा, उसमें कुछ भी बोलेंगे, लेकिन व्याकरण में बहुत एक एक शब्द का यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा। कान कतरने का अर्थ होता है बहुत चालाक होना, बहुत अधिक चालाक होना, ऑप्शन नंबर डी। कौशल और चातुर्य का पर्यायवाची कौन सा सही नहीं? सुर सरिता यहाँ पर गंगा का पर्यायवाची है, बाकी प्रमाण प्रवीणता, पटुता, दक्षता ये चातुर्य के पर्यायवाची हैं या चतुराई के पर्यायवाची हैं। इसके बाद इसमें शीर्षक को चयन करते समय अनुच्छेद में निहित भावों और विचारों की परख कर लेनी चाहिए। तो इसमें कारक की अशुद्धि है, यहाँ पर को की जगह होना चाहिए का, शीर्षक का चयन करने से पहले। पीपर पात सरिस मंडोला, इसमें उपमा अलंकार है, पूर्ण उपमा अलंकार, ऑप्शन नंबर डी। कौन सा यहाँ पे तत्सम शब्द है? तो यहाँ पे है गृहिणी, ठीक है। अज्ञेय का अर्थ होता है जिसे जाना ना जा सके। इसमें कौन सा तड़ाग शब्द के लिए आपका तद्भव शब्द है? तो ये है तालाब, ऑप्शन नंबर ए तालाब।